हेलो बच्चों, तो ये वीडियो दोबारा बन रहा है। एक वीडियो ये बन चुका है और बन के बाई मिस्टेक डिलीट हो चुका है, तो बड़ी गुस्सा आ रही है। बिल्कुल इच्छा नहीं है कि बना कि मैं वीडियो बनाऊं। अगर वाकई बता रहा हूँ, ये एग्ज़ाम टाइम आपका नहीं होता तो इसी गुस्से में अगले दो दिन वीडियो नहीं बनाता। मतलब बताओ, मैंने पूरा बनाया, बनाने के बाद डिलीट हो गया, वो मेरी ही गलती से, क्या बताएं। चलो खैर, तो देख लो भाई, यही बनाया था, फिर वही चीज़ें सेम बोलनी पड़ रही हैं। तो means level of hectic schedule देखो। तो खैर चलो, ये Model Paper है Pharmacognosy का। MCQ इसी चैनल पे छः वीडियो पड़े हैं Pharmacognosy के। MCQ for pharmacognosy by avrendra singh डालो, या प्लेलिस्ट में आप चले जाओ, प्लेलिस्ट में डाउन नीचे की तरफ आप जाते जाओगे तो जहाँ पे इससे MCQ शुरू है, हर सब्जेक्ट के MCQ वहाँ पे पड़े हैं। MCQ for Pharmacognosy पड़ा है, तो छः के छः वीडियो में सारे आपके syllabus के MCQ हैं, ठीक है, Pharmacognosy के ही हैं, क्योंकि इसके syllabus में बहुत ज़्यादा चेंज हुआ नहीं है। तो पिछले साल के बने हुए वो इस साल भी काम आएंगे। जो पहले इंपॉर्टेंट था वो आज भी इंपॉर्टेंट है, और उसी पिछले साल के बेस को बना के ये Model Paper, भाई देखो अभी आपका क्या नया पैटर्न है, ठीक, तो पैटर्न जरूर चेंज हो गया है, लेकिन क्वेश्चन चेंज नहीं होंगे, तो क्वेश्चन वैसे ही हैं। तो उन्हीं पाँच साल के पेपर को बेस बना के ये बनाया जा रहा है Model Paper। देख लो इस तरह का आएगा। इसमें ए बी सी तीन सेक्शन होंगे, जो पहले भी मैं बता चुका हूँ। अब ए में लॉन्ग रहेगा पहले या शॉर्ट रहेगा या पहले MCQ रहेगा, ये वही डिसाइड करते हैं। ऑब्जेक्टिव का एक बड़ा अजीब है क्योंकि इन्होंने पैटर्न दिया, देखो MCQ में चार ऑप्शन वाला भी हो सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में कई बार डॉट डॉट रख देंगे, मतलब ब्लैंक तो रहेगा लेकिन फिल क्या करना ये नहीं बताएंगे। कुछ केसेस में वो ऑब्लिक करके दो तीन ऑप्शन दे देंगे, उन्हीं में से एक फिल करना है। तो ये तो अच्छा हुआ अगर इस तरह दे देंगे। दूसरा one word answer in one word, वो कुछ पूछेगा उसको एक वर्ड में आपको लिखना है। चौथा पैटर्न उन्होंने बताया है वन सेंटेंस आंसर, तो एक कोई क्वेश्चन रहेगा उसको आपको एक लाइन में डिफाइन करना रहेगा या उसका आंसर देना रहेगा। तो इस तरह का कुछ पैटर्न है। लॉन्ग में सात क्वेश्चन दिए जाएंगे, छह क्वेश्चन आपको करने रहेंगे, सारे के सारे पांच नंबर के। कुछ बच्चे बड़ी होशियारी करते हैं, छः के छः करके आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके दिमाग में आता है एक आधा क्वेश्चन गड़बड़ हो गया हो तो जो अच्छे हैं वो छः आप चेक कर लो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता।
आप सात करके आ जाओ। स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के जो छः आपको करने हैं, जो कंपलसरी हैं, तो जो छः करने हैं वही छः चेक किए जाएंगे। सातवां करके आओगे, मीन्स मान लिया पहला नहीं आता, आप दूसरे से लेके सात नंबर तक करके आप कुल छः क्वेश्चन, आप कुल सात क्वेश्चन करके आओगे तो छः शुरुआत के चेक किए जाएंगे। सातवां चाहे जितना अच्छा लिख के आओ कोई नहीं चेक करेगा, ठीक है। सेम केस है शॉर्ट आंसर में, ग्यारह दिए जाएंगे आपको, दस करने होंगे। सारे जवाब जो है, सारे क्वेश्चन तीन तीन नंबर के होंगे। इसमें जो सबसे ज़्यादा जोर देना, जो मैं स्टार्ट से बोल रहा हूँ, मल्टीपल चॉइस पे सबसे ज़्यादा जोर देना। जिसके मल्टीपल चॉइस बीस के बीस सही हो गए वो फेल नहीं हो सकता, उसकी बैक नहीं लग सकती। ये हंड्रेड परसेंट मान लो। मैं नहीं कहता चलो बीस नहीं कर पा रहे हो, अट्ठारह तो कर लो। अठारह मतलब ये अठारह नंबर फिक्स हो गए, उसका थोड़ा बहुत भी लिख के आओगे आराम से स्कोर बन जाएगा, मीन्स अच्छा नंबर गेन कर सकते हो, ठीक। तो ये पैटर्न है। टोटल अस्सी नंबर की मार्किंग रहेगी आपकी, तो मैक्सिमम मार्क्स अस्सी नंबर रहेगा। तीन घंटे का पेपर है, pharmacognosy का रहेगा, कोग्नोसी का पेपर थोड़ा सा बड़ा रहता है, इसलिए स्टार्टिंग से बहुत ध्यान से जाना, ठीक है। दूसरा, पेजर, मोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं इस्तेमाल किए जाएंगे, ये मीन्स लेके नहीं जाना है। तो अवेयर हो इस चीज़ को लेके, सारे क्वेश्चन सॉल्व करने, क्वेश्चन किसी भी सूरत में कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ये मूल मंत्र मान लो। आता है नहीं आता उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन कुल मिला के क्वेश्चन नहीं छोड़ के आना है आपको कोई। तो क्वेश्चन पे देखते हैं। लॉन्ग आंसर, देखो यही अभी बताया ना, तो बड़ा मज़ा नहीं आता दोबारा वही चीज़ बोलने में। खैर, लॉन्ग आंसर में छः क्वेश्चन करने हैं आपको आउट ऑफ सेवन। तो give the botanical source, chemical constituent and pharmaceutical uses of any four. ये जो दिए हुए हैं, नटमेग है, कोरिएंडर है, सिनकोना, डिजिटलिस, इफेड्रा, ये सारी की सारी ड्रग्स मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग्स की कैटेगरी में आती हैं। वैसे भी तो कुल मिला के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसमें से किसी चार का, पांच दिए हैं, किसी चार का बॉटनिकल सोर्स, केमिकल कंस्टिट्यूएंट और मेडिसिनल यूज या फार्मास्यूटिकल यूज लिखना है आपको, ठीक। तो ये पहला क्वेश्चन हुआ भाई। दूसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करें, write a short note on history and scope of pharmacognosy. जितने भी सब्जेक्ट हैं सबका कॉमन क्वेश्चन एक होता है ये, हिस्ट्री और स्कोप। Pharmacognosy आप पढ़ रहे हो तो इसकी हिस्ट्री क्या है, और जो पढ़ रहे हो आगे फ्यूचर में इसका स्कोप कितना है, बस यही। अगर पढ़े हो तो वो लिख दो, नहीं पढ़े हो तो बना बना के लिख दो। हिस्ट्री बहुत नहीं बना सकते, थोड़ा बहुत आपको डेट वगैरह मालूम होना चाहिए, कहाँ से स्टार्ट हुई, कहाँ से है टर्मिनोलॉजी कहाँ से शुरू हुई pharmacognosy की, कैसे ड्रग्स का इन्वेंशन वगैरह हुआ। ये खैर जब आपके सर ने पढ़ाया होगा, चूँकि मैं कोग्नोसी पढ़ाता नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास समय नहीं है, लेकिन आने वाले समय में कोग्नोसी भी पढ़ाऊंगा, तो ये डिमांड मत करना क्वेश्चन के बाद कि कोग्नोसी पढ़ा दो।
स्पेसिफिक कोई ऐसा टॉपिक जो बिल्कुल समझ में नहीं आया, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो किसी भी सब्जेक्ट का, उसका नाम दे दो, मैं वो पढ़ा दूंगा। बट पूरा सब्जेक्ट इतना टाइम नहीं है आज की डेट में। आने वाले समय में ज़रूर मैं पढ़ाऊंगा भी और सबके सब वीडियो अपलोड करूंगा, लेकिन अभी ये पॉसिबल नहीं है, ठीक। नेक्स्ट है write a short note on adulteration and drug evaluation. तो ड्रग एडल्टरेशन और ड्रग इवेल्युएशन पे क्या लिखना है, शॉर्ट नोट लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write in detail about anatomical features, किसका, नक्स वोमिका और डेटुरा या धतूरा का, धतूरा और नक्स वोमिका का एनाटॉमिकल फीचर्स। अब मार्फोलॉजी तो आपने सुनी है, एनाटॉमिकल फीचर्स में माइक्रोस्कोपी, वेस्कुलर बंडल्स, है ना, इन सब के बारे में आपको लिखना है। फिर classification of drugs of natural origin, जो ड्रग्स नेचुरल ओरिजिन की हैं उनके क्लासिफिकेशन के बारे में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है। और साथ में ड्रग भी, क्यों, क्योंकि खाली क्लासिफिकेशन से पाँच नंबर नहीं मिलने वाला। हमेशा एक चीज़ ध्यान रखो, मान लिया कोई क्वेश्चन है जिसका आंसर दो लाइन में आता है और वो लॉन्ग में पूछ लिया, मीन्स पाँच नंबर में पूछ लिया, आप दो लाइन लिख के आ जाओ तो ये संभव ही नहीं है। संभव कहाँ पे हो सकता है, जब आपसे स्पेशली पूछा जाए chemical constituent biological source, means specific पूछ लिया जाए। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन सूचर, सूचर को डिफाइन करना है। Give chemical constituent and method of preparation, ठीक। फिर क्या है, chemical identification test for wool fibre, wool fibre का। नेक्स्ट है, इसी में देखो तीन क्वेश्चन दे दिया, how absorbent cotton wool prepared, absorbent cotton wool किस तरह से बनाया जाता है। तीन पार्ट दे दिए हैं, लेकिन ये तीन पार्ट के चक्कर में ऐसा नहीं कि चार पेज लिख डालना, शॉर्ट में लिखना ध्यान रहे। नेक्स्ट है give the biological source, chemical constituent, use of any four of the following, asafoetida, ergot, lemon oil, ephedra and catechu. In drugs का, इनमें से कोई चार ड्रग का बायोलॉजिकल सोर्स और केमिकल कंस्टिट्यूएंट लिखना है। इसमें स्पेसिफिक लिखो, स्पेसिफिक पूरा पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है या नेक्स्ट सेक्शन है, सेक्शन बी शॉर्ट है। शॉर्ट में क्या मीन्स ग्यारह में से दस करने, ग्यारह क्वेश्चन दिए रहेंगे। स्मार्टनेस मत दिखाना कि हम ग्यारह कर दें और गलती से हमको नंबर ज़्यादा मिल जाए, क्योंकि टीचर स्मार्ट ज़्यादा हो गया अगर तुमसे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक। Identification test for alkaloid and terpenes, terpenes के आइडेंटिफिकेशन टेस्ट लिखने इसमें। Short note on carminative, carminative में देखो नंबर ऑफ ड्रग्स ज़्यादा है तो एक या दो ड्रग लिख, लिख दो, वो भी शॉर्ट में, तो काम हो जाएगा आपका। Method of preparation of Ayurvedic formulation of, Ayurvedic formulation किसका, चूर्णा एंड सिद्धा के बारे में लिखना है।
नेक्स्ट है role of medicinal and aromatic plants. किस चीज में role? National economy, means Hindustan की इकोनॉमी में यहाँ के जो मेडिसिनल और एरोमेटिक प्लांट हैं उनका क्या रोल है और उनका किस तरह से एक्सपोर्ट किया जाता है। ठीक, फिर क्वेश्चन क्या कहता है, write a source and chemical constituent of sandalwood और लेवेंडर ऑयल। यहाँ पे भी देखो एकदम स्पेसिफिक है, सैंडलवुड और लेवेंडर ऑयल का केमिकल कंस्टिट्यूएंट और बायोलॉजिकल सोर्स लिखना है। तो ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, स्पेसिफिक पॉइंट टू पॉइंट लिखोगे काम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है short note on quality control of crude drug. Crude drug के क्वालिटी कंट्रोल, देखो क्वेश्चन बहुत बड़ा है लेकिन आपको ब्रीफ में करके लिखना है, क्योंकि लिखने जाओगे तो इसमें भी चार पांच पन्ने भर जाएंगे। तो हेडिंग्स ज़्यादा कवर करो, कंटेंट थोड़ा थोड़ा लिखो। शॉर्ट नोट ऑन एंजाइम्स, एक या दो एंजाइम के बारे में शॉर्ट में लिख दो। नेक्स्ट है ड्रग्स, एंटीटसिव ड्रग्स, कई ड्रग्स हैं आपके syllabus में, है ना। एंटीटसिव की बात करें, ये syllabus है आपका, एंटीटसिव ड्रग जैसे वसाका और टोलू बाल्सम। तो थोड़ा सा एंटीटसिव क्या होता है उसके बारे में लिख लो, टोलू बाल्सम और उसके बायोलॉजिकल सोर्स, केमिकल कंस्टिट्यूएंट और यूज लिख दो, तो तीन तीन लाइन में हो जाएगा। नेक्स्ट है बेंजोइन एंड वसाका, बेंजोइन और वसाका के बारे में आपको लिखना है। ठीक, collection and preparation of senna and ergot, ergot and senna के कलेक्शन और उसकी प्रिपरेशन के बारे में डिटेल में एक्सप्लेनेशन देना है। फिर एनाटॉमी, नेक्स्ट क्वेश्चन है anatomical study of fennel and clove, clove और फेनल की एनाटॉमिकल स्टडी लिखनी है, मीन्स उसकी माइक्रोस्कोपी के बारे में लिखना है। फिर नेक्स्ट सेक्शन आता है सी। सी सेक्शन का क्राइटेरिया ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आपको। इसमें 20 क्वेश्चन होंगे जो एक एक नंबर के होंगे, किसी तरह की कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। सही करोगे तो एक नंबर मिलेगा, गलत करोगे तो जीरो नंबर मिलेगा। तो क्वेश्चन क्या है, cocaine is used as, cocaine का किस तरह यूज होता है in official medicine, narcotic, emetic, local anaesthetic या कफ सप्रेसेंट। तो कोकेन का जो यूज है that is local anaesthetic, as a local anaesthetic की तरह कोकेन का इस्तेमाल करते हैं। Opium is used in medicine as, opium किस तरह के मेडिसिन के लिए यूज होती है, ट्रैंकुल, ट्रैंकुलेंट या ट्रैंकुलाइजर, नॉन लग्जेटिव या पेन किलर। तो ओपियम जो है ये बहुत पावरफुल पेन किलर होती है, तो इसका पावरफुल पेन किलर की तरह इस्तेमाल होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the right test for identification of anthraquinone glycosides. Anthraquinone glycosides का आइडेंटिफिकेशन टेस्ट लिखना है। Liebermann Bucher test, Borntrager test, murexide या मार्क्विस टेस्ट। तो बॉन्ट्रैगर टेस्ट जो होता है, बॉन्ट्रैगर टेस्ट ये आपका होता है किसके लिए, आइडेंटिफिकेशन ऑफ एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड के लिए। कौन सा है, बॉन्ट्रैगर टेस्ट। ठीक है, नेक्स्ट है which test is used identification of cardiac glycoside. ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा है, कुछ मेहनत करो और कमेंट करके बताओ। लीगल, बालजेट, लिबरमैन या किलर किलियानी टेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट है Mayer reagent used for. Mayer reagent किसके लिए है भाई? स्टार्च, ग्लाइकोसाइड, रेजिन या एल्कोलॉइड्स के लिए। तो एल्कोलॉइड्स के टेस्ट के लिए होता है Mayer's reagent. Use of antitussive, antitussive drug कौन सी है? कैथरेंथस है, बालसम ऑफ टोलू है, नीम है या मिर है। तो स्टार्टिंग में हमने बताया था आपको वसाका और बालसम ऑफ टोलू, ये दोनों कैसी ड्रग्स हैं? एंटीटसिव ड्रग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है used as a use of artemisia. Artemisia का क्या यूज है? जो ड्रग है एक्सपेक्टोरेंट है, स्ट्रिंजेंट, एंटी मलेरियल है या नन है? तो आर्टिमिसिया या artemisinin as a anti malarial drug की तरह इस्तेमाल किया जाता है। Modified modified Borntrager test is positive for drug, किस ड्रग के लिए पॉजिटिव है? डिजिटैलिस, सेन्ना, सेन्नापॉड या एलोए। तो ये एलोए के लिए, एलोए ड्रग के लिए ये पॉजिटिव टेस्ट देता है। कौन सा? Modified Borntrager test. Shatavar, very important question. Shatavar is under the chemical class of glycoside. किस तरह की केमिकल क्लास का ग्लाइकोसाइड है? स्टेरॉल, सेपोनिन या साइनोजेनेटिक या ऑल। तो ये क्या होता है भाई? सेपोनिन होता है। सतावर क्या? सेपोनिन ग्लाइकोसाइड्स है। Used as a diuretics, option क्या है? सेन्ना, जिनसेंग, बोथ या गोखरू। तो गोखरू कैसा है? एज ए डायूरेटिक्स की तरह इस्तेमाल करते हैं, ठीक। मॉर्फिन कंटेन्स, मॉर्फिन में किस तरह की रिंग होती है? एंथ्रासीन है, नेप्थासीन है, फिनेंथ्रीन है या नन है? तो मॉर्फिन का स्ट्रक्चर अगर आप देखते हो तो उसके अंदर क्या रहती है? फिनेंथ्रीन रिंग रहती है, ठीक। तो presence of aleurone grain is the characteristic of drug. एक ड्रग है, इसको आंसर इन वन वर्ड समझ लो। Presence of aleurone grain is the characteristic of drug. बताओ भाई किस ड्रग का, चाहे फिल इन द ब्लैंक समझो चाहे आंसर इन वर्ड वन वर्ड समझो, बताओ भाई कौन सी ड्रग है जो जिसमें एल्यूरॉन ग्रेन पाया जाता है, ये उस ड्रग का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। बोलो भाई। तो एक ड्रग का नाम सुना होगा, दैट इज नक्स वोमिका। इस ड्रग का ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, कौन सा? प्रेजेंस ऑफ एल्यूरॉन ग्रेन, ठीक, ध्यान रहे। Which system of medicine was originated from Dravidian? Dravidian origin किस मेडिसिन सिस्टम का है भाई? यूनानी, आयुर्वेदा, होम्योपैथी या सिद्धा? तो सिद्धा जो है ड्राविडियन ओरिजिन है इसकी।
जो, आ, स्टार्ट में तमिल लैंग्वेज में लिखी गई थी। किसमें? तमिल लैंग्वेज में, ठीक है। Which system of medicine believe in like cure like? Homeopathic को ही बोलते हैं क्या? लाइक क्योर लाइक, ठीक है। मीन्स बीमारी का इलाज अच्छे तरीके से जिसको किया जाए उसी को क्या बोलते हैं? लाइक क्योर लाइक। तो यूनानी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, सिद्धा तो क्या है भाई? होम्योपैथिक, ऑप्शन करेक्ट है। लेह एंड पाक क्या है भाई? असावा, गुटिका, अवलेहा या नन। तो अवलेहा इज, अवलेहा इज लेहा and pak. Okay, common name of catharanthus, catharanthus का कॉमन नेम क्या भाई? ये कैथरेंथस क्या देखते होगे सब गांव में बोलते हैं सदाबहार का पेड़ है या बारहमासी पेड़ है, कहीं कहीं बोलते हैं ना। तो इसको पेरीविंकल भी बोलते हैं, बारहमासी भी बोलते हैं और सदाबहार भी बोलते हैं ना। तो ये सारे के सारे ऑप्शन सही है इसके, ठीक है। तो सारे के सारे आंसर, ऑप्शन ठीक है। Another name of Pedalium murex, Pedalium murex क्या भाई? अनदर नेम किसका है? छोटा गोखरू, पुनर्नवा, बड़ा गोखरू या नन। तो पेडेलियम म्यूरेक्स जो है ये बड़ा गोखरू का दूसरा नाम होता है। किसका? बड़े गोखरू का दूसरा नाम होता है पेडेलियम म्यूरेक्स। नेक्स्ट है फैमिली ऑफ छोटा गोखरू। छोटा गोखरू की फैमिली कौन सी है? पेडेलिएसी, निक्टाजिनेसी, जाइगोफिलेसी या नन। तो Zygophyllaceae is the family of छोटा गोखरू, ठीक। नेक्स्ट है Gambier is another name of. Gambier किसका दूसरा नाम भाई? पेल कटेचू, वसाका, मालाबार नट या नन। तो पेल कटेचू को ही गैम्बियर बोलते हैं, ठीक। पेल कटेचू और ब्लैक कटेचू ध्यान रखना। नेक्स्ट है another name of Malabar nut, फिर बात करो फिर एदाटोडा वेसिका एंड वसाका, ठीक है। इन दोनों को क्या बोलते हैं? मालाबार नट। तो इस तरह से आपका ये पूरा मल्टी क्या हो गया, एक आपका मॉडल पेपर, और MCQ के लिए आप MCQ फॉर Pharmacognosy को रेफर कर सकते हो। ओके, बाय।